Dosto, आखिरकार हमारे इंडिया में भी बेहतरीन सुपर हीरो मूवीज़ बनने का आगाज़ हो चुका है। काफ़ी लोगों का मानना है कि सुपर हीरो मूवी के लिए बहुत ही ज़्यादा तगड़ा बजट चाहिए, जिसकी वजह से हमारे इंडिया में बहुत सी सुपर हीरो मूवीज़ बनती ही नहीं। चाहे तो Raj Comics से जाके पूछ लो, लेकिन ये पूरी तरह से सच नहीं है। और इसी बात को बताने के लिए हमारे सामने आई है minnal murali. Minnal murali जो कि नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई है, जिसे देखकर आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। मार्वल और डीसी के इस ज़माने में भी कोई इंडियन सुपर हीरो मूवी पसंद आना ये अपने आप में एक कमाल की बात है, वो भी सिर्फ और सिर्फ 18 करोड़ में बनी मूवी। मूवी की सेटिंग 1990s की है, जिसे दिखाया गया है केरल के एक छोटे से गांव की, जिसका मतलब ये है कि इस टाइम में ना तो स्मार्टफोन्स हैं और ना ही अमेजिंग अमेजिंग से दिखने वाले गैजेट्स, जिसका मूवी ने बहुत ही अच्छे तरीके से फायदा उठाया है। minnal murali एक मलयालम लैंग्वेज की मूवी है, जिसे काफी सारी लैंग्वेज में ट्रांसलेट भी किया गया है। लगभग सभी मूवी की तरह minnal murali भी ठीक उसी तरह चलती है जिस तरह एक आम सुपर हीरो मूवी होती है, यानी अच्छाई वर्सेस बुराई की लड़ाई। लेकिन इस मूवी ने इसे इतने बेहतरीन तरीके से शो किया जिसे देखकर एकदम नया फील आता है। चलिए अब एक एक करके मूवी के कुछ अच्छे और कुछ बुरे पॉइंट्स की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं मूवी के कुछ अच्छे पॉइंट्स। मूवी का डायरेक्शन बहुत ही अच्छा है। हीरो और विलेन की जो पैरेलल स्टोरी दिखाई गई है, जैसे दोनों का ओरिजिन, दोनों की लव स्टोरी, पावर्स जो कि एक साथ दिखाया गया है, वो काफी बढ़िया लगा। इसमें हमें दिखाया गया कि दो अलग-अलग लोगों को अगर एक जैसी पावर मिल जाए तो वो कितने अलग अंदाज में उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें काफी बढ़िया तरीके से हमें बताया गया। इसमें हमें बताया गया कि कैसे एक अपनी गलतियों से सीखकर हीरो बन सकता है, तो कैसे दूसरा वही सेम गलतियां दोहराकर विलेन बन जाता है। अगर हम ओरिजिन की बात करें तो ये मूवी minnal murali की ओरिजिन मूवी ही मानी जाएगी, जिसमें हमें बहुत ही ज्यादा डिटेल के साथ और लॉजिकल रीजन के साथ ओरिजिन नहीं दी गई है, लेकिन इसके बाद भी इसको एंजॉय किया जा सकता है। मूवी में एक और बेहतरीन चीज ये है कि यहाँ पर हीरो के साथ-साथ विलेन को भी काफी अच्छा टाइम दिया गया है, जिसकी वजह से विलेन का भी एक्सप्लेनेशन देखने को मिला कि आखिर क्यों वो एक विलेन बन गया। वरना बहुत सी मूवी में विलेन बीच में टपक पड़ता है और हीरो उसको हराकर दुनिया को बचा लेता है, लेकिन जब विलेन को अच्छा स्क्रीन टाइम मिला तो विलेन ने भी अपना रीजन बता ही दिया कि आखिर वो क्यों विलेन बन रहा है। अगर एक्टिंग की बात करें तो दोनों एक्टर ने बहुत ही अच्छी एक्टिंग की है। अब बात कर लेते हैं एक्शन सीन के बारे में, तो मूवी में इस्तेमाल हुए वीएफएक्स काफी ज्यादा तगड़े नहीं है, जिन्हें देखकर आप दांतों तले उंगली दबा लेंगे, और ना ही ये मार्वल डीसी को टक्कर दे सकते हैं। एक तरह से कहा जाए तो इस मूवी की कंपेयर बड़ी-बड़ी मूवी से करना नादानी होगी, क्योंकि इस मूवी का बजट ही 18 करोड़ रुपीस है और इस बजट को ध्यान में रखकर अगर आप मूवी देखोगे तो आप सच में चौंक जाओगे। इतने कम बजट में भी हमें काफी बढ़िया एक्शन सीन देखने को मिले हैं, जो कि अपने आप में काबिल तारीफ है। इतने बजट में ऐसी मूवी बनाना और इतने अच्छे तरीके से बनाना, ये अपने आप में एक अमेजिंग बात है। मूवी को देखकर ही आपको लगेगा कि इन्होंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया है, जिससे इतने कम बजट में भी मूवी बहुत सही बनी है। ऐसा तो नहीं हो सकता कि मूवी में सभी अच्छी ही अच्छी चीजें हो, कुछ खराब तो होगा ही, और उस खराब का नाम है मूवी की लेंथ। ढाई घंटे से ज्यादा की ये मूवी अगर थोड़ी सी छोटी, बस बीस से पच्चीस मिनट की कम कर देते तो मूवी और भी ज्यादा औसम लगती। मूवी का फर्स्ट हाफ काफी ज्यादा स्लो है, जिसकी वजह से मूवी को बीच में छोड़ने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसके अलावा हमारे इंडिया में जब भी सुपर हीरो मूवी बनती है तो वो बच्चों को दिखाने की तर्ज पर बनती है और हमें पावर का एक्सप्लेनेशन के नाम पर कुछ भी परोस दिया जाता है। और minnal murali ने हमारे साथ वैसा नहीं किया, इसने पावर के ओरिजिन को एक्सप्लेन ही नहीं किया। इसके अलावा minnal murali के कुछ सीन तो शज़ैम से भी कॉपी लगते हैं, जिन्हें शायद हटाया जा सकता था या उन्हें डालना ही नहीं चाहिए था या किसी और तरह से पेश किया जा सकता था। अब जिन्होंने शज़ैम देखी है उन्हें इस बात का अंदाजा तो हो ही गया होगा कि आखिर हम किस किस सीन की बात कर रहे हैं, और अगर आपको पता नहीं चला तो जाने दीजिए और मूवी को एंजॉय कीजिए। इसके अलावा इस मूवी का एक वीक पॉइंट ये भी है कि इसमें साइड कैरेक्टर के ऊपर बहुत ही कम फोकस किया गया है। मूवी खत्म होने के बाद आपको हीरो और विलेन के अलावा किसी और कैरेक्टर के बारे में शायद ही याद रहेगा। लास्ट में मेरी आप सभी से यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज इतने कम बजट में बनी इस मूवी को एक बार जरूर देखें और इसे सपोर्ट करें, क्योंकि इतने कम बजट में जब हमें ऐसी मूवी देखने को मिल रही है तो सोचिए बजट बढ़ने के बाद हमें कितनी तगड़ी मूवी देखने को मिलेगी। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, इस मूवी को किसी भी हॉलीवुड मूवी से कंपेयर ना करें, दिमाग को शांत रखें और बस मूवी देखें। अगर आपने ये मूवी देख ली है तो कमेंट में हमें जरूर बताएं कि आपको ये मूवी कैसे लगी। तब तक आप Raj comic के सुपर हीरो नागराज का ओरिजिन एंजॉय करें या पता लगाएं कि क्या एकांश नागराज का कॉपी है।